Very good morning all. आज के excel स्मार्ट हैक्स में मैं आपको बताऊँगी एक ही कॉलम को विदाउट स्प्लिट किए हुए आप दो हेडर कैसे दे सकते हो। जैसे कि मुझे एक कॉलम में ही मुझे दो हेडर का नाम देना है तो मुझे कैसे करना होगा। तो आपको कर्सर वहाँ पे लेके जाना है, राइट क्लिक करना है, फॉर्मेट सेल पे क्लिक करना है, ओके, बॉर्डर पे आपको यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शंस मिलेंगे, बॉर्डर पे जाना है, कोई भी एक थिक लाइन आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप सिलेक्ट कर सकते हो। और ये जो बॉक्स है, आपको यहाँ पे बॉक्स दिख रहा है, इसको आपको क्लिक करना है। आपको जिस वे से आपको कॉलम्स चाहिए आपको स्प्लिट करना है, वहाँ पे वो सिलेक्ट करना है और ओके कर देना है। जैसे आप ओके करोगे यहाँ पे आपको टू स्प्लिट एक ही बॉक्स में आपको टू कॉलम्स दो हेडर दे सकते हो वैसे मिल जाएगा। और फिर आपको यहाँ पे नाम देना है, जैसे मैंने यहाँ पे रीजन नाम दिया और अभी मुझे यहाँ पे ऊपर टॉप में यहाँ पे इसको मुझे मंथ का नाम देना है, तो मैं यहाँ पे मंथ टाइप कर रही हूँ और मुझे इसको ऊपर लेके जाना है। तो मुझे क्या करना है, मुझे सिलेक्ट करना है ऊपर और इसको पूरे डेटा को सिलेक्ट करके ओके आपको ऑल्ट और एंटर करना है। ऑल्ट और एंटर करोगे तो ये आपका सेपरेट हो जाएगा और फिर आपको मंथ को क्या करना है, साइड में लेके जाके, जिससे आपका ये सेग्रीगेट हो जाए। तो इस तरह से आप एक ही सेल में उसको स्प्लिट किए बिना आप उसको दो हेडिंग बता सकते हो। इसको फिर आप प्रॉपरली सेट कर दीजिए और इस तरह से आप आपका बॉक्स बना दीजिए, डैशबोर्ड बना दीजिए, इसको पूरी तरह से बॉर्डर लाइन वगैरह दे दीजिए और ये हो गया आपका data ready. So this is the smart hacks for the today. Thank you for watching my video.